अस्सलाम वालेकुम। तो भाई मैंने जो फ़िज़िक्स के नोट्स का चैप्टर नंबर वन आपके साथ शेयर किया था उस पर आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा और आप लोगों को बहुत अच्छे पसंद आए वो नोट्स। तो इसी तरह से आप आप लोग मुझे मैसेजेस कर रहे हैं कि सर इंग्लिश के नोट्स शेयर कराएं और इसी तरह से और सब्जेक्ट के भी आप लोग कह रहे हैं। तो भाई सबसे पहले अभी मैं इंग्लिश का शेयर कर रहा हूँ चैप्टर नंबर वन, उसके बाद और सब्जेक्ट का भी शेयर करूँगा इंशाल्लाह। अब देखो भाई, ये जो नोट्स हैं आपके पास इंग्लिश के, इसका चैप्टर नंबर वन डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जाके डाउनलोड कर लो, ठीक है। जिस तरह चैप्टर नंबर वन है इसी तरह से तमाम चैप्टर सॉल्व हैं। अच्छा, आप लोगों का बहुत ज़्यादा सवाल है कि सर समरी हर चैप्टर की नोट्स के अंदर हमने लिख दी है। आपका सवाल है सर ऐसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम के लिए हैं वो सारे हम आपको उसका अलग से PDF देंगे। नोट्स के अंदर तमाम क्वेश्चन आंसर सॉल्व हैं जो कि बहुत हार्ड क्वेश्चन है। आप जब क्वेश्चंस पढ़ेंगे ना तो आपको नज़र आएगा कि हाँ सर ये आपने बड़े मेहनत से लिखवाए हैं। अच्छा, एमसीक्यूज तमाम सॉल्व हैं नोट्स के अंदर। नोट्स के अंदर तमाम एप्लीकेशंस सॉल्व हैं, मतलब एप्लीकेशंस गिवन हैं। लेटर्स आप लोगों को अलग से हम लोग PDF देंगे एप्लीकेशन और लेटर और ऐसे का। अच्छा, पोएम्स वो भी तमाम उसके क्वेश्चन आंसर्स मौजूद हैं और ग्रामर वर्क जो कि आपको मुश्किल कर रहा है एग्जाम के लिए वो सब उन नोट्स में मौजूद है। चैप्टर नंबर वन अभी आपके साथ शेयर किया है, वो देखना, अगर वो अच्छा लगे तो इसकी फ़ीस कितनी है तमाम चैप्टर्स के लिए जिसमें तमाम पोएम्स, ड्रामा सब कुछ मौजूद है, तो इसकी फ़ीस है सिर्फ टू हंड्रेड, ठीक है। इस टू हंड्रेड में आपको PDF मिल जाएगा इन नोट्स का। इस PDF में आपको तमाम चैप्टर्स मिल जाएंगे और तमाम चीज़ें मिल जाएंगी। अच्छा, मैं एक और बात आपको बताऊं कि देखो भाई, इंग्लिश की तैयारी ना आप लोगों को किस तरह करनी चाहिए कि आप लोग क्वेश्चंस लिखो, मतलब क्वेश्चंस के आंसर्स खुद लिखो, ठीक है, उसको सॉल्व करो। अब बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि भाई न्यूमेरिकल्स तो आप लोग सॉल्व कर लेते हो कि भाई न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तो आंसर ठीक आएगा, लेकिन आप यही रूल इंग्लिश पे अप्लाई नहीं करते, जिस वजह से पेपर में इंग्लिश में किसी के पचास, किसी के चालीस, किसी के साठ और बहुत अच्छा पढ़ने वाला बच्चा है तो सत्तर। अब एक बच्चा है जिसके फिजिक्स में, मैथ में नब्बे अस्सी नंबर आ रहे हैं या इससे प्लस आ रहा है, लेकिन उसके सारे नंबर इंग्लिश कटवा रही है। इंग्लिश में वो ला रहा है पचास, पचपन, चालीस। कुछ बच्चे तो मैथ में नब्बे नंबर लेकर आ रहे हैं और इंग्लिश के अंदर पैंतालीस नंबर ला रहे हैं। अब कोई कह सकता है कि एक बच्चा वही सेम बच्चा पढ़ने वाला मैथ में नब्बे और इंग्लिश में पैंतालीस, तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि वो बच्चा मैथ की तो तैयारी कर रहा है, मतलब मैथ के क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, मैथ के जो है वो सोल्यूशंस निकाल रहा है, लेकिन वो इंग्लिश में ये काम नहीं कर रहा। तो भाई इंग्लिश के भी तो नंबर लेने हैं, क्योंकि मैथ की बुक भी इंग्लिश में है, तो इंग्लिश भी तो करो मैथ की बुक के मदद से। तो यही सबसे अच्छा तरीका है कि भाई एक ऐसे का टॉपिक उठा लिया, दस मिनट टाइमर लगा दिया, पंद्रह मिनट का टाइमर, और वो ऐसे लिखा। जब ऐसा करोगे ना आप मुझे दुआ दोगे। मैं खुद ऐसा करता हूँ, जब मैं ऐसे लिखता हूँ ना तो मुझे पता चल जाता है कि यार यहाँ ये तो वर्डिंग ही गलत है, ये तो ग्रामर ही गलत है मेरी, ये तो मैंने यहाँ पे सही जो है वो सिनोनिम इस्तेमाल नहीं किया, सही एंटोनियम इस्तेमाल नहीं किया, तो फिर मेरे इम्प्रूवमेंट होती है वहाँ पर। तो अपनी इम्प्रूवमेंट इस तरह करो, ऐसे का एक टॉपिक उठा लो, उस पर राइटिंग करो। राइटिंग से मुराद ये नहीं है कि आप वो देख के लिख रहे हो, अब वो टाइम ख़त्म हो गया। आपकी अगर राइटिंग भी ख़राब है ना तो कोई मसला नहीं है। मैं, मेरी क्लास में जो सबसे अच्छा पढ़ने वाला स्टूडेंट है ना, उसकी राइटिंग भी अच्छी नहीं है। मैं खुद भी मुनासिब पढ़ता हूँ, लेकिन मेरी राइटिंग भी ज़्यादा कोई अच्छी नहीं है। तो राइटिंग से ये नहीं होगा कि आप कोई इंजीनियरिंग मिलेगी या कंप्यूटर साइंस, राइटिंग एक प्लस पॉइंट रहेगा, लेकिन असल आपके कॉन्सेप्ट हैं जो आपको आगे लेके जाएंगे। तो समझ गए ना PDF कैसे बाय करना है। इजी पैसा नंबर आ रहा है, उसी पे आप व्हाट्सएप करो, उसी पे बाय कर लो। यहाँ पर अपनी वीडियो को रोकूंगा, चार मिनट कंप्लीट हो गए। अगले नोट्स जो है ना वो आपके साथ मैं इंशाल्लाह केमिस्ट्री के शेयर करूंगा, चैप्टर नंबर वन, जिसमें न्यूमेरिकल्स भी हैं, तमाम चीज़ें मौजूद हैं। मैं उम्मीद करता हूँ मेरी बात समझ में आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़। अपनी कीमती दुआओं में ज़रूर याद रखना।